नमस्ते, मेरा नाम Dr Kaurabhi Zade है। मैं वैस्कुलर एंड इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिस्ट हूँ Pune से। आज के इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे varicose vein क्या होता है और ये क्यों होता है और इसका नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट क्या हो सकता है। सो, चलिए इस टॉपिक को हम धीरे धीरे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले varicose vein यानी ये पैर की इम्प्योर ब्लड वेसल या अशुद्ध रक्तवाहिनी की बीमारी है। जब हम बहुत देर खड़े रहते हैं तो इम्प्योर ब्लड जो नॉर्मली हार्ट के तरफ जाना चाहिए वो पैर में जमा हो जाता है और उस वजह से इसकी तकलीफ़ होती है। तो इसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं? सो, सबसे पहला कारण, जिन लोगों को बहुत देर खड़े रहना पड़ता है, जैसे सर्जन्स, बस कंडक्टर, होटल के वेटर्स, ये जो कॉमन प्रोफेशन है जहाँ पे लॉन्ग स्टैंडिंग जॉब होता है, इसमें varicose vein बहुत ज़्यादा कॉमन होता है। दूसरा का कॉमन कॉज इसका जेनेटिक, जिनके फैमिली में varicose vein की हिस्ट्री है, जिनके माता-पिता या किसी को पहले हुआ है, तो एक जेनेटिक फैक्टर इसमें डेफिनेटली ऐड करता है और इस वजह से varicose vein हो सकता है। तीसरा, प्रेगनेंसी। बहुत बार फीमेल्स में प्रेगनेंसी के बाद varicose vein का प्रमाण बढ़ जाता है, क्योंकि इसका कारण है जब महिला प्रेग्नेंट होती है, जो बेबी के वजन के वजह से नसों में प्रेशर बढ़ता है और उस वजह से varicose vein की तकलीफ़ें बढ़ जाती है। चौथा, ओबेसिटी। जब वजन ज़्यादा होता है तो पैरों पे भी प्रेशर आता है और उस वजह से varicose vein बढ़ जाता है। और पांचवा, बहुत कॉमन अभी हम लोग देखते हैं कि IT profession, बहुत सारे लोग होते हैं IT professions में जिनको बहुत देर बैठे रहना पड़ता है। लोग सवेरे नौ बजे बैठते हैं और शाम को नौ बजे लैपटॉप के सामने से उठते हैं। तो ये जो लॉन्ग सिटिंग प्रोफेशन है वो भी varicose vein का एक कॉमन कारण है। अब varicose vein के जो कॉमन कारण है वो तो हमने समझ लिए, अब इसके वजह से होने वाली तकलीफ़ें हम समझने की कोशिश करेंगे। सो varicose vein की हो की वजह से होने वाली तकलीफ़ें चार स्टेजेस में होती है। सबसे पहला जो है पैर दुखना। बहुत लोगों को माइल्ड pain होता है या पैर रेस्टलेस होते हैं, सो हम उसको मेडिकल टर्म में बोलते हैं रेस्टलेस लेग। सो आपको discomfort होगा, आपको समझेगा भी नहीं कि आपको varicose vein है। सो बहुत बार इस स्टेज को हम इग्नोर करते हैं। इससे हम नेक्स्ट स्टेज में आते हैं जिसमें पैर में वेन्स दिखने लगती है, बड़ी-बड़ी नसें दिखने लगती है। यंग लोगों में ये बहुत बार नहीं दिखता है क्योंकि स्किन की टाइटनेस की वजह से नसें ऊपर तक नहीं आती है। तीसरी स्टेज होता है पैर का कालापन होना, क्योंकि इम्प्योर ब्लड पैर में जमा होते जाता है, उस वजह से पैर धीरे-धीरे काले पड़ते हैं। सो ये तीसरी स्टेज होती है और इसमें पैर में खुजलाहट शुरू होती है। और इस स्टेज को भी अगर हम इग्नोर करें तो पैर में होते हैं ज़ख्म।
सो, ये स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे हम varicose vein को इग्नोर करोगे आप नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेज में जाते जाओगे। तो सही समय में सही ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है varicose vein का। सो, चलिए हम अब हम समझेंगे कि varicose vein का ट्रीटमेंट क्या क्या हो सकता है। सबसे पहली बात तो अगर आप अर्ली स्टेजेस में हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट होता है lifestyle मॉडिफिकेशन। Lifestyle मॉडिफिकेशन यानी क्या? अगर आपको बहुत देर खड़े रहने का आपका प्रोफेशन है तो थोड़ी थोड़ी देर में बीच में ब्रेक लीजिए, पैर की एक्सरसाइज करिए। जिनको बहुत देर बैठना होता है वो पैर के नीचे कुछ सपोर्ट्स रखें या थोड़ा ब्रिस्क वॉक करिए आपके वर्क में। जिनका वज़न ज़्यादा है वज़न कम करने की कोशिश करिए। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको हेल्प करेगी varicose vein की सीवियरिटी को कम करने के लिए। फिर नेक्स्ट नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट होता है स्टॉकिंग्स पहनना। अगर आपको varicose vein है, स्टिल आपके लेग पेन करते हैं, तो बहुत बार अर्ली स्टेजेस में हम उसको स्टॉकिंग से कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। सो, ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है varicose vein treatment का। तीसरी चीज़ होता है sclerotherapy. बहुत बार हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे पेशेंट्स को तकलीफ़ें नहीं होती है varicose vein की वजह से, पर वो छोटी छोटी जो नसें दिखती है वो नहीं अच्छा लगता है। बहुत बार यंग गर्ल्स होता है उनको वो नसें दिखती रहती है and they are not comfortable with that. So this is kind of a cosmetic treatment. हम छोटा सा इंजेक्शन द्वारा वो varicose vein को बंद कर देते हैं। So this is called sclerotherapy. Treatment होता है laser treatment. Laser treatment में हम बिन टाके का जो एक छोटी सी नीडल द्वारा एक ऑपरेशन होता है उससे इंटरनली ये सब नसों को हम बंद कर देते हैं। सिमिलरली रेडियो फ्रिक्वेंसी एब्लेशन, ये भी नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट होता है varicose vein का, जिसमें इंटरनली सारी नसों को ट्रीट किया जाता है। और सबसे एडवांस ट्रीटमेंट जो आज के तारीख में हम लोग कर रहे हैं वो है ग्लू ट्रीटमेंट। ग्लू ट्रीटमेंट यानी जो इम्प्योर ब्लड वेसल्स है, जो varicose veins है, उसको हम इंटरनली ग्लू द्वारा बंद कर देते हैं। सो, इसका एडवांटेज जो glue treatment versus conventional treatment का एडवांटेज ये होता है कि ग्लू ट्रीटमेंट में आपको आगे जाके स्टॉकिंग्स पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस प्रकार से varicose vein को बिना सर्जरी और मिनिमली इन्वेजिव सर्जरी ऐसे मल्टीपल वेज में ट्रीट किया जा सकता है। और मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अल्सर बनने तक हमको नहीं रुकना है, सही समय में इसको ट्रीटमेंट करना बेहतर रहेगा। इस टॉपिक रिलेटेड और कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे दिए हुए नंबर पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.